हम में से ज़्यादातर लोगों को कॉकरोच पसंद नहीं होते हैं और कई लोग तो इनसे डरते भी हैं। लेकिन क्या आपको मालूम है कि कई देशों के लोग इन कॉकरोचेस का शरबत बनाकर पीते हैं? ये तो आप सभी लोगों को मालूम ही होगा कि चीन में इस प्रकार के जीवों को तल कर आनंद लेकर खाया जाता है। लेकिन इसके पीछे की वजह क्या है, ये आज हम आपको बताएंगे। दरअसल चीन में कॉकरोच की बढ़ती मांग के चलते अब इन्हें बड़े पैमाने में पैदा किया जा रहा है और इनका शरबत बनाया जा रहा है। चीन में कॉकरोच को औषधीय गुणों से भी भरपूर माना जाता है, इसलिए चीन के लोग कॉकरोच का शरबत पीते हैं। अब इन लोगों की डिमांड को पूरा करने के लिए कैसे चीन करोड़ों कॉकरोचेस पैदा कर रहे हैं। दरअसल चीन की एक दवा कंपनी प्रत्येक वर्ष 600 करोड़ से भी ज्यादा कॉकरोच पालती है। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट के मुताबिक इन कॉकरोचेस को चीन की शीचांग शहर में एक बड़ी बिल्डिंग में पाला जा रहा है। इस बिल्डिंग में एक रोशनी की किरण तक अंदर नहीं आ सकती है। यहाँ इन कॉकरोचेस के लिए खाना पीना सब रखा जाता है। वहीं इन कॉकरोचेस के सही तरीके से पालन पोषण के लिए बिल्डिंग में गर्मी और सीलन को बनाकर रखा जाता है और इन कॉकरोचेस को बिल्डिंग से बाहर नहीं आने दिया जाता। इन कॉकरोच पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम से नज़र रखी जाती है और ये लक्ष्य तय किया जाता है कि कम से कम समय में कॉकरोचेस की ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हो। इसके बाद जब ये कॉकरोचेस वयस्क हो जाते हैं तो इन्हें कुचला जाता है और फिर इनका शरबत बनाया जाता है। इस शरबत को चीन की परंपरागत दवाई के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि पेट के अल्सर को ठीक करने के लिए, उल्टी, दस्त, सांस की परेशानी से निजात पाने के लिए और साथ ही कई अन्य बीमारियों से निजात पाने के लिए। Insect association of Shandong province के निदेशक व शानडोंग एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर लियू यूशेंग द्वारा एक अखबार को दिए इंटरव्यू में बताया गया कि कॉकरोच एक चमत्कारिक दवा है जो कई बीमारियों का इलाज करने में बाकी दवाओं से ज्यादा सक्षम है। चीन में किया जाने वाला ये कॉकरोच पालन चीन सरकारी योजनाओं का ही हिस्सा है और इससे बनने वाली दवाओं को अस्पतालों में भी इस्तेमाल किया जाता है। वहीं एक और जहां इन कॉकरोच से दवाई बनाए जाने पर लोग अपना समर्थन दे रहे हैं, वहीं दूसरी ओर कई लोग इस पर अपनी आपत्ति भी जता रहे हैं। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट को बताते हुए बीजिंग के Chinese academy of medical science के एक शोधकर्ता द्वारा बताया गया कि कॉकरोच का शरबत सभी बीमारियों पर असर नहीं करता है। वहीं एक बंद जगह पर इन सभी कॉकरोचेस का पालन करना खतरनाक हो सकता है। सोचिए जरा कि अगर किसी इंसान की गलती से या फिर भूकंप आने से इस बिल्डिंग के करोड़ों कॉकरोचेस बाहर आ जाएं तो पृथ्वी का क्या हश्र होगा।